सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बारिश और खराब रोशनी की वजह से Kolkata Test के पहले दिन सिर्फ 11.5 ओवर का खेल हो सका। पहले दिन की समाप्ति पर टीम इंडिया ने 11.5 ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर 17 रन बनाए। इससे पहले कोलकाता के ईडन गार्डन्स में पहले टेस्ट मैच का पहला सत्र गुरुवार को बारिश की भेंट चढ़ गया, जिसकी वजह से देरी से शुरू हुए मैच में Sri Lanka ने toss जीता कर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। Sri Lanka के गेंदबाजों ने भी पिच में नमी और कप्तान के फैसले का पूरा फायदा उठाया और भारतीय बल्लेबाजों को परेशान किया। Sri Lanka के तेज गेंदबाज Suranga Lakmal ने पहले ओवर की पहली गेंद पर ही टीम इंडिया को KL राहुल के विकेट के रूप में पहला झटका दे दिया। इससे पहले कि टीम इंडिया कुछ संभल पाती, लकमल ने धवन को क्लीन बोल्ड और कप्तान कोहली को एलबीडब्ल्यू आउट कर टीम इंडिया को बैक फुट पर धकेल दिया। मैच के पहले दिन की समाप्ति पर टीम इंडिया की तरफ से चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे मैदान पर टिके हुए हैं। टीम इंडिया की तरफ से KL राहुल शून्य रन, शिखर धवन आठ और विराट कोहली शून्य रन बनाकर आउट हुए। वहीं Sri Lanka की तरफ से शानदार गेंदबाजी करते हुए Suranga Lakmal ने छह ओवर में छह मेडन ओवर देकर तीन विकेट अपने नाम किए। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।